नमस्कार, यदि आप प्रेग्नेंट हैं तो अगले 15 से 20 मिनट आपकी ज़िंदगी के सबसे बेहतरीन, कीमती और अनमोल समय में से एक हो सकते हैं। यदि आप चाहती हैं कि आपके गर्भ से उत्पन्न होने वाला शिशु सुंदर, स्वस्थ, संस्कारित और शांत मना हो, तो अगले 15 से 20 मिनट अपने घर पे किसी शांत जगह पे बैठिए और मेरी बात को ध्यान से सुनिए। यकीन मानिए, एक चमत्कार हो सकता है।
इस वीडियो में आप आगे देखेंगे होने वाली संतान में इच्छानुसार गुणारोपण के लिए आपकी pregnancy का यह पीरियड क्यों इतना महत्वपूर्ण है, गर्भ संस्कार आखिर क्या होता है, कैसे गर्भ संस्कार की मदद से pregnancy में ही होने वाली संतान को प्रोग्राम करने का श्रेष्ठ प्रयत्न कर सकती है और कैसे एक टीम ने सालों की रिसर्च के बाद भारतीय प्राच्य गर्भ संस्कार और मॉडर्न मेडिकल साइंस को एक ही प्लेटफॉर्म पर लाकर एक वैज्ञानिक और सरल गर्भ संस्कार प्रोग्राम कृष्णा कमिंग गर्भ संस्कार आपके मोबाइल तक उपलब्ध कराया। बने रहिए इस वीडियो के अंत तक।
देखिए, पिछले 15 सालों से आईआईटी ट्रेनिंग में इन्वॉल्व रहा, असंख्यों आईआईटीएंस को पढ़ाया, आईआईएम्स, आईआईटी ग्रेजुएट्स के साथ में ज़िंदगी बिताई, पांच आईआईटी के जोन टॉपर्स दे के नेशनल रिकॉर्ड एस्टेब्लिश किया। इसलिए जो भी आपसे कहूँगा वो पूरी शिद्दत से, ईमानदारी से और हृदय की प्रामाणिकता से कहूँगा। साइंस का स्टूडेंट रहा और साइंस का टीचर इतने सालों से रहा, इसीलिए कोशिश करूँगा कि आपको लॉजिकली ये चीज़ समझा पाऊँ कि क्या ये पॉसिबल है कि आपके गर्भ में पलने वाले शिशु को आप आपके गर्भ से ही ट्रेन कर सकें, उसके मन, स्वभाव, विजडम, इन सभी के ऊपर ज़बरदस्त असर जब वो गर्भ में हो तभी आप डाल सकें। खैर, उस साइंस के बारे में मैं आपको डिटेल में बताऊं इसके पहले मैं आप लोगों को बधाई देना चाहूँगा आपकी गर्भावस्था के इस महान काल के लिए। देखिए, ये pregnancy एक ऐसा काल है जिसमें मैं हमेशा कहता हूँ कि एक नारी के जीवन की पूर्णता है। Apex of a girl's life occurs when she becomes a mother. एक अद्भुत फीलिंग है क्योंकि आप सृष्टि से सृष्टिकर्ता बनने की तरफ जा रही हैं। एक अजीब सा एहसास है जिसमें कल तक कोई कहीं नहीं था से लेकर आने वाले कल में वही आपका सब कुछ बनने वाला है। ये एक ऐसा फेज़ है जिसके लिए वाकई में लोग तरसते हैं। और आप हमेशा ये बात ध्यान रखिए कि माँ बनने का महत्व क्या है, ये उससे मत पूछिए जो इस गर्भावस्था काल में कभी रहा है, ये उससे पूछिए जिसे ये काल कभी जीवन में नसीब ना हो पाया हो।
इसीलिए इस इस फेज़ का महत्व को समझिए। जीवन के दुख, जीवन के संघर्ष, ये हिस्सा है ज़िंदगी का। तो प्रारंभिक काल में अगर ये आए तो हमारी एज रहती है, मन में उत्साह रहता है, शरीर में प्राण रहता है, इसीलिए वो इतना हमको महसूस नहीं होता प्रारंभिक काल में। लेकिन जीवन की सांध्य काल जब आती है, जब शरीर साथ छोड़ता है, तब उस समय में हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरत रहती है हमारे बच्चों की। यकीन मानिए साहब, ज़िंदगी भर उन्हीं के चेहरे मैंने दमकते हुए देखे हैं और उन्हीं के चेहरे पे हंसी जीवन के अंतिम क्षण तक देखी है, जिनके बच्चे ऐसे निकलते हैं जो अपने माँ बाप की बात माने, जिनके बच्चे ऐसे निकलते हैं जो अपने माँ बाप की चिंता करें, जिनके बच्चे ऐसे निकलते हैं जो व्यसन से दूर रहें। देखिए, नौ महीनों की pregnancy के दौरान आप कई बार गायनेकोलॉजिस्ट के यहाँ गई होंगी, कैल्शियम आयरन के पिल्स ले रही होंगी, सोनोग्राफी आपकी हो रही होगी। मैं मान्य करता हूं कि that you are trying your level best for the growth of your child, for the safety and security of your child. लेकिन मैं आपसे एक प्रश्न पूछता हूं और अगर उस प्रश्न के जवाब में आपको आपका उत्तर ना के रूप में लगे तो थमिएगा ज़रूर, ठहरिएगा और ये पूरा वीडियो देख के सोचिएगा कि मैंने आपसे जो कहा वो सही था या नहीं। आप उसके स्वास्थ्य के लिए तो जो कर रही है वो मान्य है, लेकिन क्या उसका मन शांत हो, क्या उसमें बुद्धि का विकास हो, क्या उसका स्वभाव सबसे प्रेम करने वाला हो, क्या इसके ऊपर आपके प्रयत्न उतने ही हैं जितने प्रयत्न आपके होना चाहिए? यदि आपको लग रहा है कि इन चीज़ों के ऊपर आपके प्रयास उतने नहीं हैं जितने होना चाहिए, तो ठहरिए। ये समय आपके लिए चेतावनी का ज़्यादा है। आपके जीवन भर के सुखों के लिए सिर्फ कैल्शियम की गोलियां या सोनोग्राफी पर्याप्त नहीं है। आप उसकी पुकार सुनिए, वो पुकार कुछ और भी है और उस पुकार को मैं आज यहाँ से पूरी जिम्मेदारी से कहता हूँ कि इस वीडियो के बाद आप उस पुकार को एड्रेस कर पाएंगे, सुन पाएंगे और न सिर्फ सुन पाएंगे, उस पर काम कर पाएंगे। देखिए, पिछले पंद्रह साल से आईआईटी के स्टूडेंट्स को पढ़ाने के दौर में था और इन सारे इस प्रोसेस में मुझे आज भी याद है कि जब मैं कॉलेज से पास आउट हुआ तो मेरी भी उमंगें, आशाएं और अपेक्षाएं वैसी थी जैसे किसी भी एक कॉलेज के पास आउट स्टूडेंट्स की होती है। करोड़ों का टर्न ओवर हो, भारत में बहुत सारी ब्रांचेज हो, ये सारी जो एक युवा की इच्छा रहती है मेरी भी थी। भगवान का कुछ आशीर्वाद, भगवान की इच्छा रही और माँ बाप का आशीर्वाद रहा कि सारी इच्छाएं पूरी होती चली गईं। सौ करोड़ के टर्नओवर को हासिल किया, भारत भर में अपना नाम किया, ब्रांचेस करी, गुरुकुल की स्थापना की पंद्रह एकड़ में फैले हुए। तो जो ऐहिक संसार में प्राप्त हो सकता था, एक भरा पूरा परिवार प्राप्त हुआ। तो जो you know what you people call it as कि एक संसार में जो एक किसी एक नवयुवक की इच्छा होती है कि उसके जीवन में आगे ये होना चाहिए, वो सारी इच्छाएं भगवान ने पूरी की। पर मैं हमेशा सोचता हूं कि ये सिक्के का सिर्फ एक पहलू था, लेकिन इन तमगों की यात्रा के साथ में कड़वाहट मन में गुलती चली गई। और वो कड़वाहट ये थी कि साहब, बच्चों को पढ़ाने के दौर में मैंने ये पाया कि इन बच्चों में अब संस्कारों का ज़बरदस्त पतन हो चुका है। अपने माँ बाप का सम्मान तो बहुत दूर की बात, उन्हें पलट के जवाब देना, उन पे गुस्सा इतनी कम उम्र में होना जिस समय में हम सोच भी नहीं सकते थे। कई बच्चे आप देखेंगे ड्रग्स के शिकार हो रहे हैं आजकल, सिगरेट और ये चीज़ें छोटी उम्र से ही बच्चे स्टार्ट हो गए हैं। आप अपने आसपास की दुनिया को ध्यान से देखेंगे तो आपको इस बिटर रियलिटी का एहसास होगा। क्या आपने कभी ये सोचा है कि ऐसा क्यों है कि कुछ बच्चे जन्म से ही शांत होते हैं जबकि कुछ उद्दंड? कुछ बच्चे आप देखेंगे कि वो छोटी उम्र से ही ड्रग्स की गिरफ्त में आ जाते हैं, व्यसनों की गिरफ्त में आ जाते हैं, बुरी संगति में पड़ जाते हैं, जबकि कई बच्चे ऐसे होते हैं जो घर के बाहर रह के भी व्यसन की गिरफ्त में जिंदगी भर नहीं आते। कई बच्चे ऐसे होते हैं जिन्हें आप थोड़ा सा कुछ पढ़ाएं बहुत जल्दी पकड़ लेते हैं, जबकि कई बच्चे ऐसे हैं जिन्हें आप सारे के सारे ट्यूशंस, बुक्स, कोचिंग सब लगा दीजिए लेकिन उन्हें वो चीज़ समझ में नहीं आती। तो ये दो चीज़ों में अंतर क्यों है? देखिए, लॉजिक के तराजू पे आपको ये समझाने की कोशिश करता हूं। हम इंसान जो भी आज हैं वो बेसिकली दो चीज़ों के एडिशन है। एक, आप पूर्व जन्म से क्या लेके आए हैं, जिसे हम थ्योरी ऑफ कर्मा के रूप में हिंदू धर्म में समझते हैं कि आपका बच्चा कैसा होगा ये 50% डिपेंड करता है। मैं इसे परसेंटेज में बांधना पसंद नहीं करूंगा, लेकिन ये काफ़ी कुछ डिपेंड करता है उस पूर्व जन्म के कितनी चीज़ें वो इस जन्म में कैरी करके ला रहा है। वो है थ्योरी ऑफ कर्मा। आपका प्रारब्ध, आप पिछले जन्म से इस जन्म क्या कैरी करते हुए लाए हैं, ये पहली चीज़ है जिस पे आप डिपेंड करते हैं। दूसरा कारण जो जिस पे हम इंसान आज की तारीख में क्या है वो जिस पे डिपेंड करता है वो है कि हमारी परवरिश, हमारे संस्कार, हमारा आसपास का एम्बियंस, माहौल कैसा रहा। आप देखेंगे कि कुछ बच्चे जिस घर में जन्म लेते हैं वो घर में दिन भर लड़ाइयाँ, झगड़े, गालियाँ, जिस घर में सब ये सब चलता है उस घर के बच्चे स्वाभाविक रूप से वही चीज़ सीखते हैं। उस बच्चों के मन में वैसे भी बड़ों के प्रति सम्मान आएगा कैसे? आपका शिशु जो जन्म लेने वाला है उसके पूर्व जन्म से जो कैरी करके ला रहा है विजडम या उसका स्वभाव, उस पर आप या मैं कुछ नहीं कर सकता। लेकिन हाँ, जो इस जन्म में किया जा सकता है, इस जन्म में उसके मन पे, स्वभाव पे और उसके विजडम पे जो असर डाला जा सकता है वो तो ज़बरदस्त डाला जा सकता है। और ये जो एक साइंस है कि गर्भ के दौरान ही किसी शिशु के इन सारे गुणों को मोल्ड करना, प्रोग्राम करना, आप कैसा बच्चा चाहते हैं उस बच्चे के सारे गुणों को अभी से प्रोग्राम कर लेना गर्भ में, इस साइंस को ही garbh sanskar कहते हैं। ये मेरे द्वारा कोई नया जनरेटेड साइंस नहीं है, ये हजारों सालों की हमारी ऋषि प्रदत्त प्राच्य परंपरा का मुकुटमणि जैसा साइंस है। और इस साइंस के कई उदाहरण हमें पास्ट में भी हमारे अनन्य शास्त्रों में मिलते हैं। क्या कोई भूल सकता है अभिमन्यु का उदाहरण? जिस चक्रव्यूह को महाभारत में बड़े-बड़े योद्धा भेद न पाए, सोच न पाए, उस चक्रव्यूह को अभिमन्यु जैसे अज्ञात योद्धा ने भेद दिया। कारण, जो सीखा था वो गर्भ में रहने के दौरान सीखा।
तो अब, अ, नेचुरली आपका सवाल ये होगा कि क्या इस गर्भ संस्कार विज्ञान को इंप्लीमेंट करना कैसे है? अगर आप चाहती हैं अपने चाइल्ड को प्रोग्राम करना तो क्या ये एक कठिन प्रोसेस है? अ, मेरा आंसर है बिल्कुल भी नहीं। ये इतनी सरल प्रोसेस है, बस इसमें एक ही चीज़ का ध्यान रखना होता है और वो ये कि जनरली जो मैंने देखा इस, इस गर्भ संस्कार विज्ञान को इतने सारे गली मोहल्लों में अब लोग करने लग गए हैं कि इसका इतना डाइल्यूशन हो गया है, जिन लोगों को वेदों के बारे में कोई ज्ञान नहीं, क्योंकि वेद फ्रीक्वेंसी, मॉड्यूलेशन, एम्पलीट्यूड आधारित चीजें हैं, जिन लोगों को रागों का ज्ञान नहीं, जिन लोगों को मन पर पड़ने वाले प्रभावों का ज्ञान नहीं, जो स्टैंडर्डाइज चीजों के हिसाब से अगर आप उस चीज को नहीं करेंगे तो ये कठिन बन जाता है। अदरवाइज गर्भ संस्कार विज्ञान इतना ईजी है, 90% केसेस में आपको सिर्फ इसमें सुनना है। इसीलिए ये एक बड़ी सरल प्रोसेस है क्योंकि इसमें आप रेसिपिएंट एंड पे हैं, आपको करने के बजाय आपको चीजें सुननी है अधिक से अधिक। वो क्या, वो मैं आपको आगे समझाऊंगा। जब मैं पूरे भारत में इस साइंस के लिए भ्रमण कर रहा था, when I was moving all across the nation, मेरी मुलाकात बीसियों साल से हाई रिस्क pregnancy में एक्सपर्ट गायनेकोलॉजिस्ट से हुई, अ, जो स्वयं भी गर्भ संस्कार के इस साइंस को स्प्रेड करने में लगी थी और जिनकी इच्छा थी कि इस साइंस को कैसे और अधिक लोगों तक पहुंचाया जाए। अ, ज्ञान वृद्ध, वयोवृद्ध, तपोवृद्ध, ऐसे वेद त्रयी से मेरी भेंट होने का सौभाग्य मुझे प्राप्त हुआ। उन वेदों को कैसे गर्भ संस्कार के लिए उपयोग उन्होंने पिछले इतने सालों में किया हुआ है, जब मैंने ये सुना तो मैं दंग रह गया। ऐसे, अ, लोगों से मिलना हुआ जिन्होंने अपना जीवन खपा दिया इस, इस रागों की साधना में। तो इन सभी लोगों से मिलने के दौरान और इसी दौरान जब मुझे आश्चर्य हुआ जब मैं इसरो के सीनियर साइंटिस्ट से डेप्यूटी डायरेक्टर्स लेवल तक के लोगों को इस टीम में लाने के प्रयत्न में जब मैंने कोशिश की, तो ऐसा लगा कि काश ऐसा कुछ हो सके कि जो अभी हम लोग अलग-अलग क्षेत्र से गर्भ संस्कार विज्ञान के लिए कर रहे हैं वो एक मंच से किया जा सके। और एक बार इन एक्सपर्ट्स को एक प्लेटफॉर्म पे लाने के बाद जो हमने किया, जो कार्य इस गर्भ संस्कार को एक स्ट्रक्चर्ड वे देने के लिए इस टीम ने किया, वो यकीन मानिए किसी तपस्या से कम नहीं था। इसे ध्यान में रखते हुए जो विचार मन में आया वो था इस पूरे भारतीय महान प्राचीन गर्भ संस्कार विज्ञान को एक डिजिटल स्वरूप प्रदान करने का। कारण साफ था, हम चाहते थे कि ये महान भारतीय साइंस ये जन जन तक और घर घर तक पहुंचे, देश ही क्यों विदेशों तक इसकी सुगंध फैले। और इसी चीज को ध्यान में रख के आखिरकार वो दिन आ पाया जिस दिन हमने इसे एक मोबाइल ऐप के रूप में लॉन्च किया। नाम फिर रखा गया था कृष्णा कमिंग। pregnancy के दौरान इस ऐप में न सिर्फ मन, बुद्धि, संस्कार पर असर डालने वाले उन महान ऋषि दृष्टा वेद मंत्रों का श्रवण किया जा सकता है, लेकिन पार्क में वॉक करते समय उन शास्त्रीय रागों को जो आपके मन को शांत करते हैं उन्हें सुना जा सकता है, घर के काम करते हुए सुना जा सकता है।
फिर कई बार ये होता है कि इन 9 महीनों के दौरान, pregnancy के दौरान घर में कुछ ऐसी सिचुएशन आती है, स्वाभाविक रूप से अगर 4 लोग रहते हैं तो कुछ ना कुछ डिफरेंस इन ओपिनियन होते हैं, तो कुछ मन में क्लेश या कुछ मन को अशांत करने वाली चीज़ें उठती रहती होंगी, शायद आपके भी कहीं कभी ना कभी होता रहता होगा। तो उस समय आपको एक ऐसे मेंटर की तलाश रहती है जो आपको पहली बात तो ये समझा सके कि ये 9 महीने आप अपने लिए नहीं जी रही, ये 9 महीने आप अपने बच्चे की पूरी जिंदगी के लिए जी रही हैं। क्योंकि जैसे मैं आपको बता चुका हूँ, वो आपको सुन रहा है, समझ रहा है, वो कई चीज़ें ग्रहण कर रहा है। So you require a mentor. तो इस मोबाइल ऐप में ऐसे सेशंस शामिल किए गए जिससे हम आपको ये समझा सकें कि अगर कुछ ऐसी अनवांटेड सिचुएशन आ जाती है घर पे तो उस समय मैनेज कैसे करना लाइफ को, उस समय ऐसी चीज़ों को कैसे थोड़ा सा शांत रह के टाला जाए ताकि आपके बच्चे के मन पर उसका विपरीत असर ना पड़े। तो ये garbh sanskar ऐप ये सारी चीज़ों को लेकर बनाया गया। इस मोबाइल ऐप की मदद से हमने न सिर्फ भारत बल्कि विदेशों में भी कई लेडीज की pregnancy को एक हैप्पी स्पिरिचुअल जर्नी के रूप में बदलने में सफलता पाई। और जब हम ये सुनते हैं कि कैसे, when we get the feedback कि कैसे उनके बच्चे 10 महीने के अंदर, 9 महीने के अंदर किसी के बच्चे चलना शुरू कर दिए, या किसी के बच्चों की ग्रास्पिंग इससे भी ज़्यादा अधिक तेज हुई, या सुंदर स्वस्थ बच्चे हुए, या जब वो बताती हैं कि अब मेरा बच्चा जन्म से ही मतलब तकरीबन तकरीबन बॉडी क्लॉक सेट करके तकरीबन आया वो कि रात भर सोने को माँ को मिलता है, दिन भर वो you know alert और खेलता रहता है। या आप जब सुनते हैं कि वो रोता सिर्फ तभी है जब या तो उसे भूख लगी हो या उस, या उसे कुछ कहीं दर्द, पेट दर्द हो रहा हो या ऐसा कुछ, अदरवाइज वो बिल्कुल भी नहीं रोता। इस तरीके के बड़े you know जब इस तरीके के मेल मिलते हैं तो मन को बहुत खुशी होती है। हमने सिर्फ इस पीढ़ी को नहीं, आने वाली पीढ़ी को बदलने में सफलता प्राप्त कर ली। जब इस ऐप को हमने लॉन्च किया और इस ऐप का प्रसार होना शुरू हुआ, सफलता हुई, तब इसी दौरान मुझे कई पुरस्कार प्राप्त हुए, कई गणमान्य जनों से मिलने का मौका प्राप्त हुआ, और उस दौरान उन्होंने जो एप्रिसिएशन मुझे दिया, हमारी टीम को दिया, उसके लिए मैं उन सभी का हृदय के अंतस्थल से आभारी हूँ। I extend my heartiest gratitude to all the people who appreciated it. और अंत में मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ, जिसे मैंने आपसे पहले भी कहा और मैं हमेशा अपने सेमिनार्स में भी कहता हूँ, देखिए गर्भवती होना ये साधारण है, माँ बनना ये बहुत कठिन है। माँ बनना ये एक ये कर्तव्य है, ये एक धर्म है। आपका होने वाला बच्चा आपकी ताकत है, आपका स्वाभिमान है, आपकी खुशियों का केंद्र है। वो आपसे इन 9 महीनों में सिर्फ कैल्शियम, मैग्नीशियम, आयरन, ये गोलियां और सोनोग्राफी सिर्फ ये नहीं चाहता। उसकी पुकार सुनिए, वो इससे भी कुछ और भी चाहता है। उसकी पुकार आप सुनेंगी तो वो आपसे एक मदद चाहता है कि आप क्या उसके बल, बुद्धि, संस्कार, इन सब चीज़ों के लिए क्या आप उसके लिए कुछ प्रयत्न कर रही हैं। वो चाहता है कि आप इन 9 महीनों में उसके लिए प्रयत्न करिए। आपका बच्चा आपका सबसे बड़ा एसेट है, आपकी पूंजी है। कल कोई जीवन में आपका साथ दे न दे, वो देगा। देखिए, भारतीय परंपरा में हम कहते हैं कि श्रद्धावानम लभते ज्ञानम। हम श्रद्धा रखेंगे तो हमें कुछ प्राप्ति होगी। और मेरे जैसा एक इंसान जो पूरे जिंदगी भर आई आई टीएंस के बीच में रहा, आई आई टीएंस को पढ़ाया, उससे ज़्यादा साइंस और क्या होगा। मैंने इसका ज़बरदस्त रिसर्च किया है और मैं आपको इस गर्भ संस्कार विज्ञान के बारे में एक चीज़ तो बड़े गारंटी से कहता हूँ, इस, इस विधा का पालन करिए साहब। ये नौ महीनों में अगर आप इसका पालन करेंगे तो मुझे कोई संदेह नहीं है कि आपका बच्चा सुंदर, स्वस्थ, सुरक्षित, संस्कारित होने के की चांसेस बहुत ज़्यादा होंगे। और जीवन की सांध्य काल में जब आप अपने जीवन के सांध्य काल में आएंगी, और सांध्य काल ही क्यों साहब, जब वो धीरे धीरे बड़ा होगा तब उसके गुणों की जब सर्वत्र चर्चा होगी और उसके गुणों की प्रशंसा आप तक पहुंचेगी, तब मैं जानता हूं कि सबसे ज़्यादा खुशी आपके चेहरे पे होगी, माँ के चेहरे पे, पिता के चेहरे पे होगी। उस खुशी को प्राप्त करने के लिए प्रयत्न करने पड़ते हैं साहब। तो निर्णय दो ही चीज़ों में लेना है, या तो आप इन नौ महीनों को जैसा अपने मन से जीना चाहती हैं वैसा जीते हुए अपने होने वाले शिशु को नियति पे डाल दें कि जैसा होगा देखेंगे, और या फिर एक श्रेष्ठ माँ का कर्तव्य निभाते हुए आप उसके सुंदर स्वस्थ संस्कारित होने पर जितने एफर्ट कर सकती हैं वे करने का प्रयत्न करेंगे। इस पूरी प्रक्रिया में हमसे जितनी मदद आपकी होते बन रही है, हमने कृष्णा कमिंग ऐप बना के की है। और अंत में गर्भावस्था का यह समय आपके जीवन में और अधिक पुष्ट, उन्नत और मंगलकारी हो। एक अत्यंत सुंदर, स्वस्थ, सुसंस्कारित शिशु आपके गर्भ से जन्म ले, जो जीवन भर आपके लिए आनंद का कारण बने। परमपिता परमेश्वर के चरणों में मेरी यही प्रार्थना। तू ही घटित करता है, मैं तो बस घटना। तू ही चेताता है, तू ही चेतना। तू ही कराता है, मैं तो बस कारण। तेरी ही भेंट प्रभु, आज तुझे ही अर्पण। इदम कृष्णाय इदम न मम।